हेलो एवरीवन, और आप सभी का स्वागत है इस चैनल के ऊपर। आज हम बात करने वाले हैं टीसीएस के स्टॉक में जो पिछले दिनों से न्यूज़ आ रही है। एक तो बायबैक की खबर आ रही है। परसों के दिन हमने देखा कि बायबैक का जब डिक्लेयर ऐलान जब हुआ तो स्टॉक में तेज़ी देखी गई, गैप अप ओपनिंग हुई और करीबन 8-10 परसेंट की वहाँ पर तेज़ी देखी गई थी टीसीएस के स्टॉक के अंदर में। और साथ ही में एफ वाई ट्वेंटी वन के क्वार्टर टू के रिजल्ट्स जो है वो रिजल्ट्स भी आज अनाउंस हुए हैं। तो ये दोनों भी जो खबरें हैं उसके ऊपर हम बात करेंगे। साथ ही में रिजल्ट्स के साथ में आज जो बायबैक है उसकी और डिटेल सामने आई है, कितने शेयर्स बायबैक होंगे, क्या रेट के ऊपर में होंगे, कितना पैसा खर्चा करने के लिए टीसीएस तैयार है ये बायबैक के लिए, ये सब हम जानेंगे। 2018, 2017 में भी में भी इसी तरीके के बायबैक हुए हैं टीसीएस के स्टॉक के अंदर। और 2018 का जो बायबैक था वहाँ पर शेयर होल्डर्स ने काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स भी दिया था। तो इस बार क्या होने वाला है वो सब हम जानेंगे। रिजल्ट्स का जो इम्पैक्ट है स्टॉक के ऊपर उसको भी हम समझेंगे। तो शुरुआत करते हैं, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए सो that जो भी इंफॉर्मेशन है ये पूरी न्यूज़ को लेकर के वो क्रिस्टल क्लियर रहे आपके मन में और उसके हिसाब से आप आपका next course of action decide कर सकते हैं। साथ ही में चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए, बेल आइकन को भी एनेबल ज़रूर करिए। तो शुरुआत करते हैं और सबसे पहले मैं आपको जो रिजल्ट्स आए हैं एफ वाई ट्वेंटी वन के जो क्वार्टर नंबर टू के रिजल्ट्स है, यानी जुलाई टू सितंबर का जो रिजल्ट है उसके बारे में मैं आपको बता देता हूं। तो रेवेन्यू जो आया है टीसीएस को इस दौरान that is four forty thousand one three five crores. आप स्क्रीन के ऊपर भी यहाँ देख सकते हैं इतना रेवेन्यू आया है। और अगर आप इसको कंपेयर करें सितंबर 2019 से, सितंबर 2019 का जो क्वार्टर ख़त्म हुआ था तो उस समय रेवेन्यू जो था that was thirty eight thousand nine hundred and seventy seven crores. हम क्रोर्स का फिगर यहाँ पर बता रहे हैं, तो जो भी मैं यहाँ पर फिगर्स बताऊंगा वो सब क्रोर्स हैं, ऐसा आप समझिए। सो forty thousand one three five crores इस क्वार्टर में और thirty eight thousand nine hundred seventy seven crores सितंबर 19 के क्वार्टर में। अब यहाँ पर जो प्रॉफिट्स है, प्रॉफिट्स में यहाँ पर एक चीज़ आपको सबसे पहले समझ लेनी चाहिए कि टीसीएस जो है वो एक लीगल क्लेम फेस कर रहा है, जिसके ऊपर का डिसीजन अभी आना है, फाइनल डिसीजन नहीं आया है, लेकिन टीसीएस को हो सकता है वो एक लीगल क्लेम जो है उसका भुगतान करना पड़े। तो वो जो लीगल क्लेम है that is one two one eight crores, इतना अमाउंट जो है आप स्क्रीन पे भी देख सकते हैं, one two one eight crores जो है उतना उन्होंने लीव असाइड किया है। तो अगर ये one two one eight crore जो है, जो लीगल क्लेम के लिए टीसीएस ने पहले से छोड़ के रखा है, अगर आप इसको छोड़ दे, मतलब इसको आप अगर आप निकाल ले प्रॉफिट्स में से, तो प्रॉफिट जो है वो seven thousand four hundred and seventy five crore का प्रॉफिट इस पर्टिकुलर क्वार्टर में टीसीएस को हुआ है। और अगर आप ये जो फिगर है, ये जो लीगल क्लेम का जो पैसा है, इसको भी अगर आप पकड़ लें तो eight thousand four hundred and thirty three crore का प्रॉफिट है। तो अगर eight thousand four hundred thirty three अगर आप पकड़ते हैं और इसको कंपेयर करते हैं पिछले क्वार्टर में जो रिजल्ट्स आए थे उससे, सो that is मतलब सितंबर 2019 का जो क्वार्टर है उसमें जो प्रॉफिट हुआ था वो है 8042 यानी 8042 करोड़ रुपए का। तो अगर आप इस क्वार्टर से कंपेयर करते हैं तो 4.86% का राइज है। लेकिन अगर आप जो मैंने कहा लीगल जो पंगा है और वहाँ पर जो पैसे उन्होंने लीव असाइड करके रखे हुए हैं, अगर वो निकाल देते हैं तो फिर सेवन परसेंट का फॉल है प्रॉफिट्स में। तो आप जिस भी तरीके से इसको समझना चाहे, वैसे देखा जाए बेसिकली तो 4.86% का राइज हुआ है प्रॉफिट्स में टीसीएस के। तो ये एक चीज़ हो गई। साथ ही में फ्रेंड्स डिविडेंड भी डिक्लेयर किया गया है। इंटरिम डिविडेंड रुपीज़ ट्वेल्व पर शेयर का डिक्लेयर किया गया है टीसीएस की तरफ से, और नवंबर में, नवंबर थर्ड को वो पे किया जाएगा। और इसकी जो रिकॉर्ड डेट है, record date is fifteenth of October, fifteenth of October इसकी रिकॉर्ड डेट है। रुपीज़ ट्वेल्व पर शेयर का ये डिविडेंड है और नवंबर थर्ड को पे किया जाएगा। इंटरिम डिविडेंड जो है वो डिक्लेयर किया गया है। तो डिविडेंड मतलब यूजुअली हम ये खबरें सुनते हैं कि स्टॉक ने जो है, प्रमोटर्स ने जो है वो डिविडेंड डिक्लेयर किया, लेकिन यहाँ पर आप देखिए कि प्रमोटर्स को ही या फिर बाकी जो मेजर शेयर होल्डर्स है, मेजर जो शेयर होल्डर्स हैं उनको ज़्यादा फ़ायदा होता है। जैसे टीसीएस जैसी कंपनी है जहाँ पर कि करीबन टू थाउजेंड, थ्री थाउजेंड के आसपास शेयर वैल्यू है, तो एक आम इंसान कितने ही शेयर्स वो होल्ड करता है, है ना। मतलब यूजुअली इंस्टीट्यूशंस जो हैं वो ज़्यादा शेयर्स होल्ड करते हैं। तो डिविडेंड अगर डिक्लेयर होता है तो अगर हज़ार सौ शेयर भी आपके पास है तो अगर बारह रुपये के हिसाब से पकड़ेंगे तो बारह सौ रुपये ही उसमें होता है। तो नो बिग डील, लेकिन ठीक है, डिविडेंड डिक्लेयर किया है तो अच्छी बात है, सभी के लिए ये फ़ायदा ही है। बट इंस्टीट्यूशंस के लिए यूजुअली डिविडेंड का ज़्यादा फ़ायदा होता है, ये मैं बताने की कोशिश कर रहा था। अब दूसरी चीज़ यहाँ पर हम अब आते हैं ये बायबैक की तरफ। बायबैक डिक्लेयर, बायबैक होगा ये डिक्लेयर हुआ था मंडे को, पिछले यानी इस सप्ताह का जो शुरुआत हुआ था वो इसी न्यूज़ से हुआ था। और वहाँ पर फिर टीसीएस का स्टॉक जो है उसने एक जंप लिया, गैप अप ओपनिंग ली और काफ़ी अच्छा वहाँ पर राइज हुआ है टीसीएस के उस दिन में। एग्जैक्टली फिगर अगर हम देखें तो चार्ट्स के ऊपर आपको मिल जाएगा, शायद एट टू टेन परसेंट का था। और वहाँ से फिर एक माइनर फॉल हुआ और आज के दिन फिर से बुलिश एक्टिविटी देखी गई है और जो क्लोजिंग प्राइस है वो 2752 के आसपास की है। अब 2750 और 3000 इसके बीच में जो गैप है वो करीबन 10% का है, लगभग 10% का है, नाइन पॉइंट समथिंग परसेंट का है। राउंड ऑफ कर देंगे तो 10% का वो वहाँ पर एक गैप है। और टीसीएस ने आज जो रिजल्ट्स के साथ में जो दूसरा उनका डिक्लेरेशन आया है उसमें उन्होंने बायबैक के लिए three thousand rupees per equity share का रेट रखा है और 5.33 करोड़ शेयर्स जो है वो बायबैक करना चाहते हैं। तो अगर आप 3000 मल्टीप्लाइड बाय five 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 point three three crore shares अगर करते हैं तो that is around 16,000 crore rupees. तो 16,000 करोड़ रुपया टीसीएस खर्च करना, करने के लिए रेडी है और इस बायबैक को वो सक्सेसफुल कराना चाहते हैं, subject to the decision of the share holders, क्योंकि वो भी यहाँ पर पार्टिसिपेट कि-, कितना करते हैं शेयर होल्डर्स वो भी यहाँ पर डिपेंड करेगा। तो 16,000 करोड़ रुपए साढ़े पाँच करोड़ शेयर्स के आसपास, अ, यहाँ पर बायबैक होने वाले हैं, जो कि करीबन 1.3 या 1.5% ऑफ द एंटायर इक्विटी है टीसीएस का। तो ये एक बहुत बड़ी खबर यहाँ पर है और इसका इम्पैक्ट भी हमें आने वाले सेशंस में दिखेगा। तो क्या इम्पैक्ट रहेगा और किस प्रकार से आपने आपका यहाँ पर स्टैंड रखना है वो भी बात हम करेंगे। लेकिन एक दूसरी एक न्यूज़ जो है वो भी आपको जानना बहुत ज़रूरी है कि जो मेजर शेयर होल्डर्स हैं टीसीएस के, तो उसमें से एक है एसपी ग्रुप, मतलब शापूरजी एंड पालोनजी ग्रुप जो है, that is one of the leading share holders. करीबन 18.5% का उनका स्टेक है, if I am not wrong. जी हाँ, 18.5% शेयर होल्डिंग है टीसीएस में इनका। और ये जो ग्रुप है एसपी ग्रुप अलग होना चाहती है टाटा ग्रुप से। सो टाटा ग्रुप से अगर एसपी ग्रुप को अलग होना है मतलब उनको उनके जो शेयर्स हैं वो वापस करने हैं टाटा ग्रुप को, और टाटा ग्रुप बदले में इनको जो भी इनका पैसा बनता है according to their share holding वो उतना दे करके दोनों भी पार्टीज जो है वो अलग होना चाहती हैं। तो ये जो एक बायबैक है, this Entire scene can be a result of this declaration of the buyback, क्योंकि टीसीएस ऑब्वियसली टीसीएस जो है वो उनके टाटा ग्रुप का एक अहम ज़रिया है जहाँ से वो लोग कैश कलेक्ट करते हैं, क्योंकि बाकी की जो कंपनीज़ है वो इतनी ज़्यादा प्रॉफिट में नहीं होते, जिनके जिनके रिजल्ट जो है वो इतने ज़्यादा अच्छे नहीं होते हैं। जैसे हम टाटा मोटर्स की अगर बात करें तो ज़्यादा इतना प्रॉफिट नहीं रहता है यूजुअली वहाँ पर, लेकिन टीसीएस जो है that is the cash cow of the Tata group. So T TCS is the, you can say it it is the head of the family, और यहाँ से ही सारा कैश टाटा ग्रुप को मैक्सिमम जो कमाई है वो यहाँ से होती है। तो ये जो बायबैक का डील है ये रिटेल इन्वेस्टर्स के लिए काफ़ी अच्छा मुनाफा दे करके जा सकता है। जैसे हम जानते हैं 2750 के आसपास का करंट रेट है और अगर 3000 का रेट रखा गया है बायबैक का, मतलब टीसीएस एक तरह से ये एक इंडिकेशन है टीसीएस के तरफ से कि उनका करंट शेयर का जो प्राइस, जो एक्चुअल वैल्यूएशन है वो 3000 रहना चाहिए। इसका मतलब ये है कि जो ये 10% का आप कह सकते हैं यहाँ पर बफर मिल रहा है, 10% का यहाँ पर जो गैप मिल रहा है करंट प्राइस और जो बायबैक प्राइस है उसमें, उसका फ़ायदा रिटेल इन्वेस्टर्स को ज़रूर होगा। और जैसे हम जानते हैं 2017 में भी और 18 में भी बायबैक जो है वो सक्सेसफुल रहा था। 2018 में इनफैक्ट जितने भी जितने शेयर्स टीसीएस को बायबैक करने थे उससे डबल वहाँ पर शेयर होल्डर्स ने हिस्सा लिया था। मतलब अगर टीसीएस को एक शेयर चाहिए था तो लोग दो देने के लिए तैयार थे, तो मोर देन डबल वहाँ पर रिस्पॉन्स था। तो यहाँ पर भी बायबैक में इसी प्रकार का रिस्पॉन्स रह सकता है, क्योंकि लोगों को कैश भी चाहिए है। मार्केट में सिचुएशन इस तरीके से है कि people need liquidity to run their businesses, people need that cash in hand to sustain in the markets. तो यहाँ पर डेफिनेटली जो बायबैक है वो सक्सेसफुल होगा और आने वाले दिनों में प्राइस भी जो है वो टीसीएस की वो ऊपर की तरफ डेफिनेटली जाएगी, ऐसा एक एक्सपेक्टेशन है। कुछ हद तक गलत भी हो सकता है, ऑब्वियसली स्टॉक मार्केट्स में आप 100% श्योरिटी के साथ में तो नहीं कह सकते कुछ भी चीज़, लेकिन डेफिनेटली अगर बायबैक का आज declaration declaration in the sense जो भी डिटेल्स है वो आज डिक्लेयर किए गए हैं और आने वाले दिनों में प्राइस भी बढ़ सकता है, बाइंग आ सकती है और आने वाले दिनों में हम जैसे जैसे चीज़ें अनफोल्ड और होंगी हम इसके ऊपर वीडियोस बनाएंगे और आपके लिए प्रेजेंट करते रहेंगे। तो आपको ये विश्लेषण पसंद आया होगा फ्रेंड्स तो लाइक ज़रूर करिएगा वीडियो को, शेयर करिएगा सारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के ऊपर में, जो भी आपके ग्रुप्स होंगे ट्रेडिंग और stock market से रिलेटेड, जैसे व्हाट्सएप, टेलीग्राम, फेसबुक या कोई भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म हो, आपके फ्रेंड्स फैमिलीज़ में भी वीडियो को शेयर ज़रूर करिए। Thank you for watching the video till the very end, giving your precious time for watching this video. We will be back again with yet another study and yet another video. Thank you. See you again.